राजिस्थान के सियासी उथल पुधल में ये अशोग गहलोत का नया मास्टर इस रोग था शक्ति प्रदर्शन का ऐसा अंदास इससे पहले कहीं नजर नहीं आया था मुखे मंत्री के घड जब कॉंग्रस विधागों की बैठक चल रही थी तबी अशोग गहलोत ने मीडिया को अंदर बुला लिया ये दिखाने के लिए कि देखे हमारे पास बहुमत है सियाम अशोग गहलोत और उनके समर्थक विधागों ने विक्टरी का निशान दे कर संकेत दिया कि बहुमत उनके साथ है या फिर बाहर जाना होगा क्योंकि अशोग गहलोत की चेहरे पर मुस्कुराहट देखिए यह मुस्कुराहट बहुत कुछ कहती है यह शक्ति परदर्शन का नयाब नजारा था ऐसा लग रहा था कि विधायकों की मौजूद्गी से अशोग गहलोत आश्वस्त है और फ्रेंट फुट पर बैटिंग करने के लिए तयार है गुलाबी शहर का सियासी पारा कल से ही लाल था सुभा से सरगर्मी तेज थी कॉंग्रेस ने सुभा साड़े दस बजे पार्टी विधायक दल की बैठक बुलाई थी सुभा नौ बजे से ही विधायकों का पहुचना शू हो गया था पार्टी नेता लंबे चोड़े दावों के साथ मवजूद थे गहलों सरकार के मंत्रियों का दावा है कि उनके पास 109 से 115 विधायक हैं हालकि फिलहाल असली फिगर 102 का आ रहा है फिर भी यह आकड़ा बहुमस से एक ज्यादा है राजस्तान की कॉंग्रेस की सरकार 5 साल पूरे करेगी हमारे साथ 115 विधायक रात को ते सब पार्टियों के मिलाखे और 10-12 विधायक भी, कल रात को इनके जो काफी विधायक थे वो तोट कर यहां आ गए और यह गलत फह्मी निकाल दे राजस्तान की जनता, यह माना प्रताप और पन्ना धाई की धरती है बीजेपी का कोई आदमी यह समझे कि पैसे के दम पर तोड़ फूड़ करके सपत ले लेगा सपत नहीं होगी राजस्तान के किसी गाउं में बीजेपी के नेता घुस नहीं पाएंगे बीजेपी ने जो MP में पाप किया वो पाप यहां करना चाहती है उनका पैसा खराब जाएगा आज पैसे के दम पर वो सोच नहीं हम राजनीत कर लेंगे और नंबर गेम में भी पिटेंगे बुरी तरह से राजस्तान में हमारी सरकार हमारी पूरी तयारी हो गई 115 विधायक हमारे साथ कल रात को थे बीजेपी ने जो MP में पाप किया वो पाप यहां करना चाहती है उनका पैसा खराब जाएगा आज पैसे के दम पर वो सोच नहीं हम राजनीत कर लेंगे और नंबर गेम में भी पिटेंगे बुरी तरह से राजस्तान में हमारी सरकार हमारी पूरी तयारी हो गई 115 विधायक हमारे साथ कल रात को थे राजस्तान में गेहलोस सरकार को संकट से उबारने के लिए कल रात ही दिल्ली से तीन संकट मोचक जैपूर पहुँच गए थे सीनियर नेता अजिमाकान, मुखे प्रवक्ता, ररदीब सुर्जिवाला और राजस्तान कॉंग्रेस के प्रभारी महसचिप अविनाश पांडे आधी रात तक तीनों नेता अशोग गेहलोत के साथ मन्थन करते रहे कॉंग्रेस पहली बार इतनी सक्रिय नजर आ रही थी रात के करीब दो बजे इन तीनों नेताओं ने प्रेस कॉंफरेंस कर 109 विधायकों की चिठी होने का दावा क्या 109 विधायकों ने सहमती पत्र पर साइन कर अपना समर्थन और अपना पूर्ण विश्वास माननिये अशोग गेहलोत जी के नितुत में कॉंग्रेस सरकार पर और माननिये सोनिया गांदी जी और रहुल गांदी जी के नितुत प्रपना विश्वास जाहिर किया है इसके अलावा कुछ अन्य विधायकों ने भी माननिये मुख्यमंत्री जी से फोन पर बात की है कॉंग्रेस के बागे नेता डिप्टी सेम सचिन पाइलेट अभी भी दिल्ली में बने हुए है मेडिया के बीच उनका कोई बयान नहीं आ रहा लेकिन सूत्रों के जर्ये उनकी बातें लगातार सामने आ रही है सचिन पाइलेट के मताबिक 30 विधायक उनके साथ हैं और गहलोत सरकार के पास बहुमत नहीं है उधर कॉंग्रेस ने गहलोत को साफ संकेत दिया है कि वो चाहें तो अब भी उनके लिए रास्ते खुले हैं अगर परिवार का कोई सदस्य नाराज हो जाए तो वो परिवार को गिराता नहीं वो परिवार से अप रुष्ट होकर अपना गुसा प्रकट कर माबाप के साथ बैठकर चाचा ताओ के साथ बैठकर परिवार के साथ बैठकर उसका हल निकालता है कॉंग्रेस पार्टी के दरवाजे खुले मन से मैं कह रहा हूँ अजे माखन जी की और से उनकी बात हर बात का हल निकालने के लिए खुले मन से तैयार बाराल जो खबरे आ रही है उससे साथ है कि नमबर अशोग गहलोत के साथ है लेकिन अभी ये ऐलान बाकी है कि लड़ाई का ये दोर अशोग गहलोत जीत चुके है